अज्ञात वाहन की चपेट में आने से रायबरेली के युवक की मौत। घटना महम्मदपुर थाना क्षेत्र के डुमरिया पुल के पास अज्ञात वाहन की चपेट में आने से युवक की मौत हो गई। बताया गया कि युवक ईट भट्ठा से पैदल ही डुमरिया चौक की ओर आ रहा था। पेट्रोलिंग कर रही मोहम्मदपुर थाने के पुलिस एसआई पिंटू यादव के द्वारा नजर पड़ी सड़क किनारे अचेत अवस्था में पड़े हुए युवक को जब उन्होंने देखा तो युवक की स्थिति का जायजा लिया और इस दौरान युवक की मृत्यु हो चुकी थी। पुलिस गाड़ी से युवक को थाने लाया गया। उसके पास जो मोबाइल था उससे उसके परिजनों से संपर्क किया गया। उसके बाद पता चला कि युवक उत्तर प्रदेश के रायबरेली जिला का निवासी है, जिसका नाम है वो सूर्यबली प्रसाद का पुत्र जगदीश कुमार पैंतीस वर्षीय बताया गया। वहीं थाना अध्यक्ष मोहन कुमार निराला के द्वारा बताया गया कि अज्ञात गाड़ी के धक्के से युवक की मौत हो गई है। इस मामले में पुलिस जांच पड़ताल में जुट गई। घटना उस वक्त हुई जब वह पैदल डुमरिया पुल से डुमरिया चौक आ रहा था। इसी दौरान अज्ञात गाड़ी की चपेट में आने से हाईवे किनारे मौत हो गई और अचेत अवस्था में वह पड़ा हुआ था। पुलिस पेट्रोलिंग पार्टी के द्वारा अचेत अवस्था में देखे जाने के बाद जायजा लिया गया। उसके बाद युवक की स्थिति का जब जायजा लिया तो मर चुका था। इस दौरान पुलिस अपनी गाड़ी में शव को लेकर मोहम्मदपुर थाने पहुंची और इसकी जानकारी उसके पास जो मोबाइल था उसे परिजनों को दी गई और परिजन यूपी के रायबरेली से मोहम्मदपुर थाने पहुंच रहे हैं। तब शव पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल जाएगा। हालांकि युवक के मौत के बाद सूचना जैसे ही परिजनों को लगी, परिजनों के जमी तले आसमां ही खिसक गई। उनका रो रो कर बुरा हाल है। बताया गया कि परिवार के भ्रमण पोषण के लिए वह एक ईंट भट्टे पर कार्य कर रहा था, लेकिन इसी दौरान शुक्रवार की संध्या में वह डुमरिया बाजार मार्केट में आ रहा था पैदल ही। इसी दौरान अज्ञात गाड़ी की ठोकर से उसकी मौत हो गई घटना स्थल पर ही। और आप तस्वीर देख पा रहे हैं जहां पुलिस पहुंची हुई है और पोस्टमार्टम की प्रक्रिया की जा रही है। इस दौरान उसके परिजन भी उत्तर प्रदेश से गोपालगंज के लिए चल दिए हैं और परिजन के आने के बाद शव पोस्टमार्टम के लिए जाएगा और उसके बाद पोस्टमार्टम होने के बाद परिजनों को शव सौंप दिया गया जाएगा। बता दें कि ये घटना डुमरिया एन एच सत्ताईस पुल के पास की है, जहां सड़क किनारे गंभीर अचेत अवस्था में पड़ा हुआ था युवक। इस दौरान पुलिस के द्वारा उसकी शिनाख्त की गई और उसे परिजनों को सूचना दी गई। बहरहाल पुलिस आगे के मामलों की जांच पड़ताल में जुट गई। हालांकि गाड़ी का अब तक पता नहीं चल पाया किस गाड़ी की टक्कर से उसकी मौत हुई है। वहीं परिजनों के द्वारा इसकी सूचना उसके परिवार के लोगों को दे दी गई है और पुलिस आगे की कार्रवाई में जुट गई है। परिजन के पहुंचने के बाद शव सदर अस्पताल भेजा गया, जहां देर रात पोस्टमार्टम की प्रक्रिया चल रही है।